उत्तर प्रदेश में जहां त्री इस्तरी पंचाय चुनाव को लेकर माहुल गर्म है वहीं बिती रात को उत्तर प्रदेश के जौनपुर जीले सहित कई हिसों में आई भयानक आंधी और तुफान ने कईयों के घर उजार दियें कहीं किसी का पेड़ गीरा तो कहीं किसी की छत की त्रीन सेठ ही उड़ गई यह भयानक दिस जो आप देख रहे हैं जौन पुर्जिले की निवडियां थाने के बगल का है इसकी हलत आप देखकर यह जरूर महसूस कर सकते हैं कि वह मंजर कैसा होगा धूल भरी आंधियों ने ऐसा सितम ढ़ाया की बना बनाया चमन ही उजड़ गया यह तीन सेठ जो लगा हुआ था मजगूती से इसके मालिक ने काफी खुबसूरती से इसको बनाया था मगर खुदरत के आगे किसका चलता है ऐसा सितम आधियों ने बीती राट को ढ़ाया की तीन समेत छत से जमी दोस हो गया रहत की बात यह रही कि इस में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं मिली है वहीं आप जो दूसरी तस्वीर देख रहे हैं ने वड़ियां तरती मारक के समी दोदा पुरमोड की बताई जा रही है बताया जाता है कि जैसे ही तेज आधि चली ठीक उसी समय नीम का पेड बीचो बीच सड़क पर गिर गया एक ब्यक्ती जो चंद सिकेंड पहले ही निकला था रहत की बात या रही कि जैसे ही वह ब्यक्ती नीम का पेड क्रोस गिया झाल झाल